मौसम समाचार की ताज़ा खबरें और लाइव मौसम अपडेट पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब कीजिए new live tips channel को और दबाइए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
आपको बता दें, तूफान बिपरजॉय के कारण मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है और इसके कारण ही ज्यादा गर्मी भी लोगों को परेशान कर रही है। वहीं राजस्थान में भी इस तूफान का असर देखने को मिल रहा है, जिसके कारण तापमान भले ही चालीस डिग्री का हो लेकिन एहसास अड़तालीस डिग्री वाला हो रहा है। हालात ये है कि उमस लोगों को परेशान कर रही है। चक्रवाती तूफान बिपरजॉय के कारण ही राजस्थान में पड़ रही है गर्मी और उमस के बाद अब एक बार फिर आंधी तूफान के साथ बारिश का दौर शुरू होगा। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में कई इलाकों में आंधी तूफान के साथ बारिश का येलो अलर्ट है। चौदह जून से इसकी शुरुआत हो जाएगी और सत्रह और अठारह जून को तेज आंधी बारिश दिखाई देगी। मौसम विभाग की माने तो चक्रवाती तूफान बिपरजॉय धीरे धीरे अब उत्तर दिशा की ओर बढ़ने लगा है। इसके चलते सोलह जून तक ये चक्रवाती तूफान पाकिस्तान तट की ओर पहुंच जाएगा। इसके असर से चौदह से पंद्रह जून को दक्षिण और पश्चिम भागों में बारिश, आंधी तूफान की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। झारखंड में लगातार भीषण गर्मी पड़ रही है। जमशेदपुर में तो पारा चवालीस डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच गया है। प्रदेश में फिलहाल अभी बारिश के भी कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं। इसलिए इस भीषण गर्मी को देखते हुए सरकार ने प्रदेश के सभी सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों को चौदह जून तक बंद करने का निर्देश दे दिया है। विभाग के द्वारा जारी आदेश में स्पष्ट लिखा गया है कि राज्य में अत्यधिक गर्मी पड़ने और लू को ध्यान में रखते हुए राज्य के सभी सरकारी, गैर सरकारी, सहायता प्राप्त, गैर सहायता प्राप्त और निजी स्कूल बारह जून से चौदह जून तक बंद रहेंगे। मालूम को बता दें कि ग्रीष्म अवकाश खत्म होने के बाद प्रदेश के ज्यादातर स्कूल बारह जून से खुलने वाले थे, लेकिन राज्य सरकार के आदेश के बाद अब चौदह जून के बाद ही ये स्कूल खुल पाएंगे। वहीं सरकारी स्कूल की बात की जाए तो इन्हें पाँच जून से ही खोल दिया गया था। चौदह जून तक सभी स्कूल रहेंगे बंद। इसकी वजह से बच्चों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था, क्योंकि कक्षा का समय सुबह साढ़े सात से एक बजे तक था, जिसके चलते बच्चे भीषण गर्मी की मार झेल रहे थे। इतना ही नहीं, इस पर कई नेताओं की टिप्पणियां आनी शुरू हो गई हैं। यहां तक कि कई नेताओं ने मुख्यमंत्री को भी ट्वीट कर दिया है। इसके बाद अब आदेश आया है कि आगामी चौदह जून तक सभी स्कूलों को बंद कर दिया गया है। स्कूलों में अभी पठन पाठन नहीं होगा।